हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है TRISHAKTI ACADEMY में। और आज हम डिस्कस करेंगे Applied Chemistry सेकंड का चैप्टर थर्ड Corrosion। आज हम Applied Chemistry सेकंड में जो थर्ड चैप्टर है Corrosion, जिसे आप संक्षारण कहते हैं, इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। पूरा कंप्लीट चैप्टर आज हम एक ही वीडियो में यहाँ पर फिनिश कर देंगे। इसमें जो है सबसे पहले हम जानेंगे Corrosion क्या है, थ्योरी ऑफ Corrosion जानेंगे, Dry Corrosion क्या होता है, Wet Corrosion क्या होता है। आप इसकी पूरी मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से केमिकल रिएक्शन आपको लिखनी है, प्रिवेंशन ऑफ Corrosion, Corrosion से आप कैसे बचाव कर सकते हैं। जितने भी टॉपिक हैं इस चैप्टर में, most important topic Corrosion chapter के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और एग्जाम में आपके आठ मार्क्स देखिए Applied Chemistry सेकंड में इस टॉपिक से आएंगे। ये जो आपका टॉपिक है Corrosion, इस टॉपिक से आपके यहाँ पर कितने मार्क्स रहते हैं, आठ मार्क्स रहते हैं एग्जामिनेशन में। तो अब आप यहाँ पर देखिए, जो यहाँ पर हमने यहाँ पर टॉपिक लिखे हुए हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और एक ही वीडियो में आपका पूरा चैप्टर फिनिश हो जाएगा। यदि आपने इसकी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं, जैसे कि इससे पहले जो हमने चैप्टर बनाए हैं फ्यूल पर बनाई है वीडियोस और मेटलर्जी की वीडियोस बनाई हैं, तो आप Applied Chemistry सेकंड की प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम यहाँ पर इस वीडियो को। सबसे पहले आप देखिए Corrosion, जिसे आप हिंदी में संक्षारण कहते हैं। तो संक्षारण होता क्या है? The process of slow but continuous decay of metal, यानी मेटल का स्लोली एंड कंटिन्यूस जो डिके होता है, उस यानी मेटल का क्षय होना, मेटल का धीरे धीरे जो क्षय होता है उसे आप क्या कहते हैं, by the attack of surrounding. जो सराउंडिंग के कारण, यानी हमारे आसपास जो वातावरण है उसके कारण जो मेटल का क्षय हो जाता है, मेटल का डिके हो जाता है, उसे आप कहते हैं Corrosion। उसे आप क्या कहते हैं, Corrosion। यहाँ पर आप डेफिनेशन को भी नोट कर सकते हैं, the process of slow but continuous decay of metal by the attack of surrounding, यानी सराउंडिंग के अटैक से क्या होता है, जो मेटल आपका क्या हो जाता है, डिके हो जाता है, ख़राब हो जाता है। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं बहुत सारे गियरिंग सिस्टम है और चेन की सिस्टम है, या आपने मैकेनिकल आपने सिस्टम में देखा होगा, कहीं पर भी आपने देखा होगा Corrosion, तो इस तरीके से आपको दिखता है कि इस तरीके से ऑक्साइड की जो लेयर होती है वो यहाँ पर क्या होती है, मेटल के ऊपर चढ़ जाती है। जैसे यहाँ पर एग्जांपल आप देखिए, रस्टिंग ऑफ आयरन, यानी आयरन में जंग लगना, रस्टिंग ऑफ आयरन यानी आयरन में जंग लगना। तो इसमें क्या होता है, एक रेडिश लेयर, एक रेडिश लेयर यहाँ पर फॉर्म हो जाती है आयरन की सरफेस पर, इसे फेरिक ऑक्साइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फेरिक ऑक्साइड। ये जो लेयर आपकी में इसमें चढ़ी होती है रस्टिंग ऑफ आयरन में, कई बार एग्जाम में सवाल पूछा जाता है कि जो लेयर होती है ये क्या होती है, तो ये होती है फेरिक ऑक्साइड की लेयर यहाँ पर फॉर्म हो जाती है आयरन की सरफेस के ऊपर। तो इसे आप कहेंगे रस्टिंग ऑफ आयरन, यानी आयरन में यानी लोहे में जंग लगना, लोहे में जंग लगना। इसी तरीके से आपकी जो सिल्वर है वो टार्निश हो जाता है, उस पर ग्रीन लेयर यहाँ पर चढ़ जाती है। इस तरीके से आपका कॉपर ब्राउन हो जाता है एनवायरनमेंट में आने से। तो इस तरीके से बहुत सारे देखिए कोरोजन होते हैं मेटल सरफेसेस पर, जो कि होते हैं सराउंडिंग के कारण। क्यों? क्योंकि अब हम यहाँ पर जानेंगे कॉज क्या होता है। देखिए मेनली क्या कॉजेज़ हैं कोरोजन के, जो संक्षारण है उसके मेन क्या कॉजेज़ हैं। तो देखिए जब आपका कोई मेटल ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आ जाता है तो उस पर ऑक्साइड की लेयर चढ़ जाती है। कौन सी लेयर चढ़ जाती है? ऑक्साइड की लेयर चढ़ जाती है। इसी तरीके से मॉइस्चर में आने पर जो है मेटल और आपका डीके होने लग जाता है। कुछ इम्प्योरिटीज़ हैं अगर आपके मेटल में, तो वो इम्प्योरिटीज़ के कारण भी आपका मेटल में कोरोजन हो जाता है, मेटल में कोरोजन हो जाता है। तो ये तीन जो मेन यहाँ पर कारण हैं वो क्या है? ऑक्सीजन, मॉइस्चर, या ऑक्सीजन और मॉइस्चर दोनों सराउंडिंग में आते हैं, यानी वातावरण में ऑक्सीजन भी होती है और मॉइस्चर भी होता है। मॉइस्चर में क्या होता है आपके? मॉइस्चर में होता है air plus water, air plus water के कांटेक्ट में आने से आपका कोरोजन होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि कॉजेज ऑफ कोरोजन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो मेन जो है वो ऑक्सीजन है, दूसरा मॉइस्चर और तीसरा इम्प्योरिटीज़। बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ भी मटेरियल में रहती हैं, बहुत सारी आपकी जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो भी मटेरियल में रहती हैं, मैं आपको बताऊं तो। इसलिए क्या होता है, उन इम्प्योरिटीज़ को भी रिमूव करना होता है। अगर आपको इससे बचना है तो ऑक्सीजन नहीं होना चाहिए, मॉइस्चर नहीं होना चाहिए मेटल में, इम्प्योरिटीज़ नहीं होनी चाहिए। तो यही मेनली क्या होते हैं, कॉजेज़ होते हैं, मेन कॉजेज़ होते हैं। अब आप यहाँ पर देखिए थ्योरी ऑफ कोरोजन, यानी संक्षारण की थ्योरीज कौन-कौन सी हैं। आपको दो थ्योरीज यहाँ पर पढ़नी है Applied Chemistry में। पहला ड्राई केमिकल थ्योरी, जिसको आप क्या कहते हैं, डायरेक्ट केमिकल थ्योरी, जिसे आप Dry Corrosion या केमिकल Corrosion भी कहते हैं। अगर आपने इसका नाम इस तरीके से पढ़ा है, डायरेक्ट केमिकल थ्योरी को आप डायरेक्ट Corrosion भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Direct Corrosion. मैं अभी आपको पूरा ब्रीफ में समझाऊंगा इसको, पूरा इक्वेशन के साथ मैं आपको बताऊंगा Dry Corrosion क्या है, इलेक्ट्रोकेमिकल Corrosion कैसे होता है, पूरा डायग्राम के साथ आप अच्छे से इसको समझिए। इलेक्ट्रोकेमिकल थ्योरी ये जो होती है, इसको आप वेट थ्योरी भी बोलते हैं या Wet Corrosion भी बोलते हैं, Wet Corrosion भी बोलते हैं। ये देखिए, तो दो तरीके की आपकी थ्योरी होती हैं कोरोजन की। पहली डायरेक्ट केमिकल थ्योरी, जिसे आप Dry Corrosion बोलते हैं, और दूसरी आपकी इलेक्ट्रोकेमिकल थ्योरी, जिसे कि आप Wet Corrosion यहाँ पर बोलते हैं। तो चलिए सबसे पहले इनकी डेफिनेशन पर डिस्कस किया जाए। हमने अभी देखा टाइप्स ऑफ कोरोजन, इनको आप टाइप्स ऑफ कोरोजन या थ्योरीज ऑफ कोरोजन भी बोलते हैं। तो दो तरीके का कोरोजन होता है। सबसे पहले यहाँ पर देखिए Dry Corrosion पर डिस्कस कर लेते हैं। Dry Corrosion को आप केमिकल Corrosion भी बोलते हैं, Dry Corrosion को आप केमिकल Corrosion भी बोलते हैं। Such type of corrosion take place due to chemical action of atmospheric gas. जो आपके एटमॉस्फेरिक गैसेस जैसे ऑक्सीजन हो गया, जो भी आपके एनवायरनमेंट में हेलोजन्स हैं, ऑक्सीजन है, सल्फर डाइऑक्साइड है, एनहाइड्रस लिक्विड्स हैं, इनके कारण देखिए मेटल सरफेस पर जो डायरेक्ट कांटेक्ट के कारण क्या होते हैं, आपका कोरोजन होता है। उसे आप क्या कहते हैं, डायरेक्ट Corrosion या Dry Corrosion या Dry Corrosion. यानी इसमें आपका मॉइस्चर, देखिए इस केस में आपका मॉइस्चर जिम्मेदार नहीं होगा कोरोजन का, डायरेक्टली डायरेक्टली क्या होगा, आपकी जो एटमॉस्फेरिक गैसेज हैं और एनहाइड्रस लिक्विड हैं, या आपके क्या होंगे, या आपके मेन जो है कॉज होंगे किसके, कोरोजन के। इसको आप कहेंगे Dry Corrosion, इसको आप कहेंगे Dry Corrosion. इसको हम आगे और अच्छे समझेंगे। फिर दूसरा आप यहाँ पर देखिए होता है Wet Corrosion. दूसरा यहाँ पर आप देखिए Wet Corrosion होगा, इसको आप इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको आप, इलेक्ट्रोकेमिकल, इसे आप इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन भी कहते हैं Wet Corrosion को। इस तरीके का जो कोरोजन होता है वो किसके कारण होता है, देखिए ध्यान रखना है यहाँ पर आपसे Wet Corrosion ही एग्जाम में पूछा जाता है। ये जो कोरोजन होता है ये होता है due to flow of electron, यानी इलेक्ट्रॉन के फ्लो होने के कारण। देखिए इसमें क्या होता है, इसको आप पहले पूरा पढ़िए। Is due to the flow of electron from metal surface anodic area towards cathodic area, यानी जो इलेक्ट्रॉन है वो आपके फ्लो होते हैं। देखिए इसमें मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ, इसको इरेज करता हूँ। देखिए Wet Corrosion में जो आपके इलेक्ट्रॉन होते हैं वो फ्लो होते हैं कहाँ से, एनोड से कैथोड पर। एनोड टू कैथोड एरिया में क्या होते हैं आपके इलेक्ट्रॉन फ्लो होते हैं Wet Corrosion में। और Wet Corrosion में आपका मॉइस्चर मेन होता है, इसमें मॉइस्चर आपका प्रेजेंट रहेगा, यानी वाटर प्लस ऑक्सीजन होगा, वाटर प्लस ऑक्सीजन होगा Wet Corrosion में। बल्कि Dry Corrosion में ओनली आपकी गैसेस होंगी और एनहाइड्रस लिक्विड होंगे Dry Corrosion में। और इसमें मैंने आपको बताया such type of corrosion is due to the flow of electron, यानी जो इलेक्ट्रॉन का फ्लो है मेटल सरफेस से, यानी जिसका कोरोजन हो रहा है उससे क्या होता है, मेटल का रिमूवल हो जाता है। एनोडिक मेटल की जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है एनोडिक एरिया से कैथोडिक एरिया तक थ्रू कंडक्टिंग सॉल्यूशन। जो भी आप सॉल्यूशन में देखिए, जिस सॉल्यूशन में आप क्या करते हैं, इसमें इसको मैं आपको पूरा समझाऊंगा कि इसमें आप कैसे इलेक्ट एक कैथोड होता है और एक एनोड होता है। एनोड आपका क्या होता है, मेटल होता है, वो इलेक्ट्रॉन किसको देता है, अपने इलेक्ट्रॉन उसके क्या होते हैं, जो कंडक्टिंग मीडियम है उसमें ऑक्सीजन और वाटर के कांटेक्ट में आने के बाद वहाँ पर आपका कोरोजन होता है। इसको हम अभी यहाँ ब्रीफ में समझेंगे। अभी आप डेफिनेशन पर डिस्कस करें कि जो Dry Corrosion होगा उसमें आपका ओनली एयर होगी, गैसेस होंगी, ये आपको ध्यान रखना है। और दूसरा जो मैंने आपको बताया Wet Corrosion, इसमें आपका क्या होगा, मॉइस्चर होगा और मेटल से जो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे वो एनोड से कैथोड पर जाएंगे थ्रू द कंडक्टिंग मीडियम। जो कंडक्टिंग मीडियम है, क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रोकेमिकल इसको आप बोलते हैं, तो इसमें इलेक्ट्रिसिटी भी कहीं ना कहीं आ जाती है, तो ये आपको ध्यान देना है। दो टाइप के यहाँ पर कोरोजन है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर Dry Corrosion के बारे में जान लेते हैं। तो Dry Corrosion में क्या होता है, ऑक्सीजन देखिए प्रेजेंट होती है, oxygen present in the atmosphere attack the metal surface. मैंने इसमें आपको बताया ओनली जो गैसेज हैं, मेनली ऑक्सीजन क्या होती है, रिस्पॉन्सिबल होती है for the Dry Corrosion. Oxygen present in the atmosphere attack the metal surface. जो ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है एटमॉस्फेयर में वो अटैक करती है मेटल सरफेस पर और आपकी ऑक्साइड लेयर बना देती है। कौन सी लेयर बना देती है, ऑक्साइड लेयर बना देती है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि Dry Corrosion में मेटल ऑक्सीजन में कॉन्टैक्ट में आने के बाद कौन सी लेयर बनाता है, ऑक्साइड लेयर बनाता है। इसका मैकेनिज्म आप समझिए, मैकेनिज्म इस तरीके का है। ये देखिए मेटल है, मेटल की देखिए कैसी आपकी वो होती है, मेटल इस तरीके की आवृत्ति होती है कि मेटल अपने इलेक्ट्रॉन क्या करता है, लूज करता है। मेटल क्या करता है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, यानी इलेक्ट्रॉन अपने छोड़ देता है। जब वो गैसेस के ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आता है, इलेक्ट्रॉन का वो लॉस कर देता है, इलेक्ट्रॉन आपके छोड़ देता है। ये आपको ध्यान रखना है। फिर यहाँ पर क्या होता है, देखिए जो ऑक्सीजन होती है वो इलेक्ट्रॉन्स को ले लेती है। वो ऑक्सीजन जो होती है, जो ऑक्सीजन होती है वो इलेक्ट्रॉन्स को ग्रहण करती है, इलेक्ट्रॉन्स को ग्रहण करती है। देखिए इलेक्ट्रॉन्स को ग्रहण करती है और इस तरीके की लेयर बनाती है आखिरी में। ये देखिए ये आपके ऑक्सीजन था, इसने इलेक्ट्रॉन जो इसने यहाँ पर रिमूव किए वो इलेक्ट्रॉन ले लिए, तो इसने क्या बना दिया, ऑक्साइड लेयर बना दी। क्या लेयर बना दी, ऑक्साइड लेयर। अब ये ऑक्साइड लेयर मेटल के साथ मिलकर मेटल ऑक्साइड बना देगी। क्या बना देगी, मेटल ऑक्साइड। समझिए एक बार दोबारा से आपको समझाता हूँ। देखिए एक मेटल होता है, मेटल जैसे ही ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आया वो क्या करता है, अपने इलेक्ट्रॉन्स वहाँ से रिमूव करता है। इलेक्ट्रॉन रिमूव करते हैं तो ऑक्सीजन के साथ मिल जाते हैं, ऑक्सीजन के साथ मिल जाते हैं वो क्या मिल जाते हैं आपके इलेक्ट्रॉन। फिर वो आपके क्या होता है, मेटल और ऑक्सीजन आपस में कांटेक्ट करते हैं, फिर आपका मेटल ऑक्साइड यहाँ पर बन जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आपका मेटल ऑक्साइड बन जाता है। तो Dry Corrosion में आपका मेटल ऑक्साइड बनेगा। नेचर क्या होता है इस ऑक्साइड का, व्हेन ऑक्सीडेशन स्टार्ट, जैसे ही आपका ऑक्सीडेशन स्टार्ट होता है, a thin layer of oxide film will be formed on the surface and the nature of film decide the further action. मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर क्या होता है कि जैसे ही मेटल अपने इलेक्ट्रॉन रिमूव करता है, तो जैसे ही इलेक्ट्रॉन रिमूव कर रहा है वैसे ही उसकी सरफेस पर एक ऑक्साइड की लेयर जम जाती है, ऑक्साइड की लेयर वहाँ पर जमना स्टार्ट हो जाती है। वही आगे चलकर उसका नेचर बताएगा किस तरीके का नेचर है इसका, पोरस या नॉन पोरस, पोरस या नॉन पोरस, दो तरीके के यहाँ पर नेचर होते हैं। देखिए पोरस में क्या होता है, पोरस फिल्म और non porous film. Porous film में क्या होता है, the metal surface having pores, जिनमें पोर्स होते हैं वो आसानी से क्या होता है, देखिए अगर आपके किसी मेटल पर इस तरीके का पोर है तो सबसे पहले जहाँ पर आपका कोई पोर है, कोई गड्ढा है मेटल में, सबसे पहले अटैक वहाँ पर होता है। तो ये आगे फर्दर फिर डिसाइड करेंगे, ऑक्साइड लेयर के कारण ही आपकी पोरोसिटी भी बनती है। तो ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पर, जो मैंने आपको Dry Corrosion में बताया इतना आपको लिखना है, प्लस ये इक्वेशन आपको वहाँ पर लिखनी होगी इस तरीके से। तो ये आपका Dry Corrosion हो गया। अब यहाँ पर Wet Corrosion आप समझिए, वेट या इसका दूसरा नाम मैंने आपको क्या बताया है, इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन। इसको आप बहुत ध्यान से समझिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। और Dry Corrosion, इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन भी आप इसे बोलते हैं। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए इसमें क्या होता है, इसमें देखिए आपका क्या होगा, मॉइस्चर प्रेजेंट रहता है, मॉइस्चर क्या रहता है, कंटेन रहता है, इसलिए इसको क्या कहते हैं आप, इलेक्ट्रोकेमिकल या वेट थ्यो, क्या कहते हैं, वेट थ्योरी या वेट कोरोजन आप इसे कहेंगे। इसमें आप देखिए क्या होता है, आपका जो मेटल होता है जिसका कोरोजन हो रहा है उसको आप क्या बनाते हैं, एनोड, उसको आप बनाते हैं एनोड। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं स्टील है, ये स्टील है, इसका कोरोजन हो रहा है, ये स्टील है, इसका कोरोजन हो रहा है, इसको आपने बनाया एनोड।
और यहाँ पर एक आपने दूसरा लिया जो आपका कैथोड है वो आपका कॉपर है। देखिए कैथोड आपका पॉजिटिव टर्मिनल है, एनोड आपका नेगेटिव टर्मिनल होता है, ये आपको पता है। आपने इसको एक इलेक् किसमें डाला, एक इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन में डाला। इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन का मतलब है जिसमें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है, जो क्या करता है, जिसमें आप क्या करते हैं, दो क्या लगाते हैं इलेक्ट्रोड, आपने यहाँ पर लगाया एक एनोड, एक कैथोड, एक एनोड यानी नेगेटिव, कैथोड यानी पॉजिटिव, और इसमें आपने कोई सोर्स जोड़ दिया, जैसे आपने यहाँ पर एक सोर्स यहाँ पर वोल्टेज लगा दी, जिसके कारण क्या होगा, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन आपके फ्लो होने लगेंगे, पॉजिटिव टू नेगेटिव टर्मिनल आपके करंट यहाँ पर फ्लो होने लगेगा। चलिए इतना आप समझ गए हैं कि आपने क्या किया, सबसे पहले दो यहाँ पर इलेक्ट्रोड लिए, first is anode which is steel जिसका कोरोजन हो रहा है, second is copper which is cathode जो कि कैथोड है। अब यहाँ पर देखिए दो इक्वेशन यहाँ पर आपकी बनती हैं, दो इक्वेशन बनती है जब यहाँ पर करंट फ्लो होता है, दो इक्वेशन बनती है। वो मैं आपको बता दूँ, जो स्टील है, स्टील क्या है, मेनली आयरन है। तो ये आयरन क्या करेगा, अभी मैंने आपको बताया था पहले केस में भी कि मेटल अपने इलेक्ट्रॉन दे देता है। तो देखिए इस पर ये क्या होता है, अपने दो इलेक्ट्रॉन जिसके आउटर सेल में होते हैं, ये अपने दो इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, दे देता है, और इस पर कैसा चार्ज आ जाता है, पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। तो एफ ई, ये इक्वेशन बनी आपकी, बिल्कुल सही। अब आपको पता है कि ये जो आपका वाटर है, ये इलेक्ट्रोलाइटिक जो सॉल्यूशन है, इस इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन में आपका ये तो एच टू है, बिल्कुल सही। इस एच टू ओ में आपकी ऑक्सीजन भी है, बिल्कुल यहाँ पर ऑक्सीजन है, यहाँ पर क्या है आपकी ऑक्सीजन भी है। तो देखिए ये ऑक्सीजन के साथ जब आपके ये दो इलेक्ट्रॉन जो यहाँ से निकल गए, ये जो दो इलेक्ट्रॉन है ये आपस में यहाँ पर जो निकले हुए इलेक्ट्रॉन है ये आपस में मिलकर क्या बनाएंगे, ओ एच नेगेटिव आयन बनाएंगे। अब जब आप इसे बैलेंस को, इस इक्वेशन को बैलेंस करेंगे तो आपकी देखिए जो इक्वेशन है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर बनेगी, सेम जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है हाफ ओ टू, ये बैलेंस करने के बाद इक्वेशन बनी क्या, हाफ ओ टू, क्योंकि ऑक्सीजन भी थी वाटर में, plus H two O, H two O भी है, और दो इलेक्ट्रॉन जो आयरन ने रिमूव किए थे वो एनोड से कैथोड की तरफ गए ये इलेक्ट्रॉन। तभी मैंने आपको सबसे पहले जब डेफिनेशन बताई थी तो मैंने आपको बताया था इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन में क्या होता है कि एनोड से इलेक्ट्रॉन कैथोड पर जाते हैं इस कंडक्टिंग मीडियम के थ्रू। तो यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन इधर चले गए, फिर आपकी क्या इक्वेशन बनी, two O H negative ions. अब देखिए अब आगे क्या हुआ, ये जो एफ ई था, एफ ई टू प्लस, यानी जब इसने अपने दो इलेक्ट्रॉन दे दिए, बिल्कुल सही, और ये किसके साथ मिला, ओ एच हाइड्रोक्साइड आयंस के साथ मिला। पहले आप यहाँ पर ये कंडीशन आप समझ चुके हैं कि क्या हुआ, आयरन को आपने क्या बनाया, ये जो आपका आयरन या स्टील है इसको आपने क्या बनाया, इसको आपने बनाया एनोड, और दूसरा आपने बनाया कैथोड कॉपर का। तो देखिए ये एनोड से कैथोड पे जाएंगी, देखिए जिसमें कोरोजन होता है इससे यहाँ पर आप क्या जाएंगे, इलेक्ट्रॉन यहाँ पर जाएंगे। तो ये दो इलेक्ट्रॉन आपस में मिलकर देखिए ये F E two plus electron यहाँ से रिमूव हुए, और यहाँ पर जो सॉल्यूशन में जो अभिक्रिया हुई, जो रिएक्शन हुई, इससे क्या बना, two A O H negative ions, इनसे क्या मिलकर बना, F E O H two.
क्या मिलकर बना, F E O H two, ये आपका यहाँ पर मिलकर बनता है, ये आपका यहाँ, यहाँ पर आकर बनता है। तो इतना आप यहाँ पर समझ गए हैं, इतना आप यहाँ पर समझ गए हैं। और देखिए जब ये मिलकर यहाँ पर बनता है तो यही रस्ट है, यही आपकी क्या है, रस्ट है, यही आपकी क्या है यहाँ पर रस्ट है। इसी के कारण आपकी क्या हुई, रस्टिंग हुई। क्या हुई आपकी रस्टिंग। तो यहाँ पर आपका जो एरिया होगा यहाँ पर इससे अलग यहाँ पर क्या हो जाएगा, दोनों के बीच में कैथोड और एनोड के बीच में एक रस्ट का एरिया बन जाएगा, यानी जहाँ पर क्या हुई, संक्षारण हुआ, जहाँ पर क्या हुआ, कोरोजन हुआ, वो एरिया यहाँ पर बन गया। तो आपको मैंने जैसे पहले फिगर से यहाँ पर बताया ये दो इक्वेशन, फिर आपकी ये इक्वेशन, और एट लास्ट, लास्ट में क्या होती है, अगर आपको इस F E O H two को या आपका फेरिक हाइड्रोक्साइड जो है इसको, फेरिक हाइड्रोक्साइड को अगर और ऑक्सीजन मिल जाती है वाटर में, तो ये आपका क्या बना लेता है, F E O S three बना लेता है। इसको आप आगे भी सॉल्व कर सकते हैं, इससे आगे भी ये इसका स्टेप है एक, इस तरीके से। अगर इसमें और आप ऑक्सीजन दें, इसको आप अगर बैलेंस करेंगे तो आप इसको बैलेंस भी कर सकते हैं इस तरीके से, तो और यहाँ पर इक्वेशन बनेगी। तो आपका वो मेन यहाँ पर समझना था कि रस्ट कैसे यहाँ पर फॉर्मेशन हुई। तो कैथोड और एनोड के बीच में यहाँ पर रस्ट फॉर्म होती है। अगर इसमें आप और ऑक्सीजन देंगे तो आपकी फेरिक क्या बन जाएगी, F E O S three यहाँ पर बनता है। तो ये देखिए, ये है आपका Wet Corrosion. Wet Corrosion में क्या होता है, करंट भी फ्लो होता है। करंट फ्लो के कारण ही तो देखिए यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स क्या हो रहे हैं, इधर से इधर मूव हो रहे हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पर। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो टॉपिक मैंने आपको बताया Wet Corrosion, एग्जाम में सीधा पाँच मार्क्स में आपसे पूछा जाता है। Wet Corrosion सबसे ज़्यादा पूछा जाता है Wet Corrosion. और आप इसको मानिए 99% एग्जाम में आने की इस चैप्टर से क्या रखता है, प्रोबेबिलिटी रखता है। तो आपको ये अच्छे से टॉपिक को कवर करना है। इस वीडियो को आप दो से तीन बार देखिए, तब आपको इक्वेशन विद डायग्राम अच्छे से समझ में आएगी। अब यहाँ पर इस तरीके से और मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए यहाँ पर आपका कोरोजन हुआ, ये आपका पोर है, यहाँ पर कोरोजन हुआ। अब आपने यहाँ पर क्या किया, ये आपका एनोड है, मैंने आपको बताया था जिसका कोरोजन होता है उसको आप एनोड बनाते हैं, और ये आपका कैथोड है दूसरा मीडियम। आपने यहाँ पर क्या किया, देखिए ये एफ ई टू था, तो इसके एफ ई टू जो आपने यहाँ पर क्या किया, इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन तैयार किया, करंट फ्लो होने लगा। इसके एफ ई टू आयरन की जो ये थे F E two plus O H के पास गए, तो आपका क्या बना है F E O H two. बस यही तो है आपकी सिंपल सी इक्वेशन। तो ये आपको ध्यान रखना है, F E O H two है ये, आपको ध्यान रखना है यहाँ पर। इस तरीके से आपकी इक्वेशन बनेगी। ये कोरोजन डायग्राम आपको एग्जाम में बनाना है, तब आपको यहाँ पर अच्छे मार्क्स मिलेंगे। देखिए अच्छे यहाँ पर अगर आपको मार्क्स चाहिए तो विद डायग्राम आपको जो है वो चीज़ें क्लैरिफाई करनी होती है एग्जामिनर को। तो इस तरीके से आप इसको बनाएंगे। तो ये आप आई होप आप समझ गए होंगे। अगर आपको थोड़ी भी कन्फ्यूजन है तो वीडियो को दो तीन बार आप देख सकते हैं।
फिर देखिए आप किस तरीके से कोरोजन को प्रिवेंट कर सकते हैं, ये देखिए पूरा चैप्टर हम इस वीडियो में करेंगे। तो आप देखिए किस तरीके से आप जो है कोरोजन को रोक सकते हैं, रोकथाम क्या है, मतलब कोरोजन को किस तरीके से आप रोक सकते हैं, ये मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आप इस चीज़ को ध्यान दीजिए दो तरीके से, एक इंटरनल मेजर, अब आप कहेंगे इंटरनल मेजर क्या है, और एक एक्सटर्नल मेजर। इंटरनल मेजर का मतलब है कि जब आपका मेटल तैयार हो रहा है तब इसको क्या करें, अच्छे से आप बनाएं, इसमें इम्प्योरिटी ना रहे, जिसके कारण क्या हो, आपके कोरोजन ना हो। इंटरनल मेजर में आपका क्या था, heat treatment. Heat treatment, heat treatment का मतलब होता है, देखिए आप अच्छे से देखिए जो मेटल है वो हार्ड हो, आपका मेटल जो है अच्छे से हार्ड हो, अच्छे टेम्परेचर पर क्या हो, डेवलप हो, जिससे क्या हो, वो कोरोड ना हो। हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस उसे कहते हैं आप। प्योरीफिकेशन ऑफ मेटल, यानी जब आपने मेटल को प्योरीफाई किया है तो अच्छे तरीके से आपने प्योरीफिकेशन किया है। ये मैंने आपको मेटलर्जी पहले चैप्टर में बताया कि कैसे आप एक्सट्रैक्ट करते हैं आयरन को उसकी ओर से, तो प्योरीफिकेशन करें। एलॉइंग, आप एलॉय बना दें, एलॉय से कोरोजन नहीं होता है। जैसे आप आयरन में तो कोरोजन होता है, पर अगर इसी आयरन के साथ अगर आप जिंक मिला दें, इसी आयरन के साथ आप अगर आप, आप जिंक मिला दें तो यहाँ पर गैल्वेनाइजिंग होती है। इस तरीके से अगर आप कॉपर प्लस जिंक करते हैं तो आपका ब्रास बनता है, कॉपर प्लस टिन करते हैं तो आपका क्या बनता है, ब्रॉन्ज यहाँ पर बनता है। ये भी मैंने आपको बता रखा है एलॉय उसमें। तो ये सब चीज़ें मैंने आपको बता रखी हैं। प्रीवियस आप अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करें, वो आपको सीधा सीधा आपको पता चल जाएगा किस तरीके से हम केमिस्ट्री यहाँ पर पढ़ रहे हैं, बिल्कुल टॉपिक वाइज आप सारी वीडियोस देख सकते हैं। बहुत ही यहाँ पर इफेक्टिव है ये आपके लिए वीडियो। मैं आपको बता दूँ तो इंटरनल मेजर में मैंने आपको हीट ट्रीटमेंट बताया, एलॉइंग बताई, एलॉय आप बना सकते हैं, एलॉय की स्ट्रेंथ अच्छी होती है इसलिए कोरोजन नहीं होता है, एलॉय मैंने आपको बताया। और तीसरा यहाँ पर आपको बताया मैंने यहाँ पर प्योरीफिकेशन, यानी प्योरीफाई आप उनको करें मेटल को। तीन तरीके मैंने आपको बताया इंटरनल मेजरमेंट, ये भी बहुत आता है एग्जाम में। फिर आपका एक्सटर्नल मेजर, एक्सटर्नल मेजर में आपको देखिए क्या है, एक्सटर्नल मेजर में आपका है कोटिंग। आप अगर उस मेटल पे कोटिंग चढ़ा दें, जैसे मैंने अभी आपको किसकी बात बताई थी, गैल्वेनाइजिंग। अगर आप आयरन पे जिंक की कोटिंग चलाते हैं तो उसको आप गैल्वेनाइजिंग कहते हैं। क्या कहते हैं, गैल्वेनाइजिंग। क्या कहते हैं, गैल्वेनाइजिंग आप उसे कहेंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है कि कोटिंग आप एक्सटर्नल मेजर में रखते हैं, कोटिंग, इलेक्ट्रोप्लेटिंग, इलेक्ट्रोप्लेटिंग, इलेक्ट्रोप्लेटिंग ये बहुत अच्छा है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग आप चढ़ा दीजिए, ये बहुत ही आपका इफेक्टिव है। इस तरीके से ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पर, ये हो गया। फिर आप यहाँ पर देखिए इस तरीके से ये हमने यहाँ पर आपको बता दिया था, वेट कोरोजन आपको अच्छे से यहाँ पर पता चल चुका है। अब यहाँ पर आप देखिए जो आपका कोटिंग हो गया, आपको इलेक्ट्रोप्लेटिंग हो गया, और यहाँ पर हॉट डिपिंग प्रोसेस हो गई, painting, painting main is painting, आप पेंटिंग कर सकते हैं, पेंटिंग द्वारा भी आप क्या कर सकते हैं, Corrosion को कम कर सकते हैं। पेंटिंग द्वारा भी आप कोरोजन को कम कर सकते हैं, पेंटिंग आप कर सकते हैं। तभी आपको पता है पेंट से जो होता है कोरोजन कम हो जाता है। तो ये सब प्रिवेंशन है, किस तरीके से आप प्रिवेंट करते हैं, किस तरीके से आप प्रिवेंट कर रहे हैं कोरोजन को। तो ये देखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसमें हमने देखिए कंप्लीट पूरी नॉलेज ली है, कंप्लीट आपको यहाँ पर लगभग 22 मिनट हो गए हैं, पूरी वीडियो हो चुकी है, यहाँ पर पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। यदि आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो आप TRISHAKTI ACADEMY कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, और यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, और बाकी केमिस्ट्री की वीडियो देखने के लिए आप जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।